नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करेंगे Kubota A two one one N mini tractor के बारे में। यह ट्रैक्टर एक फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है और मिनी ट्रैक्टर है और यह ट्रैक्टर किसानों के लिए एक मल्टीपर्पज़ ट्रैक्टर हो सकता है, क्योंकि इस ट्रैक्टर में काफ़ी पावरफुल इंजन लगाया गया है और ट्रैक्टर की चौड़ाई काफ़ी कम रखी गई है। इसलिए आप लगभग कोई सा भी काम जो बड़े ट्रैक्टर नहीं कर पाते हैं उसके लिए यह ट्रैक्टर यूज़ कर सकते हैं। और इस ट्रैक्टर में आपको 21 हॉर्स पावर का पावरफुल इंजन देखने को मिल जाएगा, वहीं काफ़ी अच्छा माइलेज भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा इस ट्रैक्टर की जो टर्निंग रेडियस है वो भी काफ़ी कम दी गई है, इसलिए बागवानी करने वाले किसानों के लिए और स्पेशल तौर से गन्ना की बुआई करने वाले किसानों के लिए यह ट्रैक्टर किसी वरदान से कम नहीं है। इस ट्रैक्टर की चौड़ाई सबसे कम दी गई है, इसलिए यह भारत का सबसे कम चौड़ाई वाला ट्रैक्टर है। और इस ट्रैक्टर में आपको फोर व्हील ड्राइव मिल जाएगा, रिलायबल डीजल इंजन मिल जाएगा और इजी मेंटेनेंस वाला आपको सिंगल पीस बोनट भी देखने को मिलेगा। तो आइए जानते हैं इस ट्रैक्टर के सभी एडवांस फीचर और ट्रैक्टर की कीमत के बारे में। अगर आप इस ट्रैक्टर की पूरी जानकारी जानना चाहते हैं, वीडियो को पूरा देखें। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं ट्रैक्टर की ओवरऑल डिज़ाइन की। तो आप देख सकते हैं कि फ्रंट में काफ़ी बड़े-बड़े हेडलैम्प दिए गए हैं और बीच में कुबोटा का लोगो लगाया गया है और फ्रंट में ही आपको ब्लैक कलर की काफ़ी अट्रैक्टिव जाली देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर आप बोनट के नीचे देख सकते हैं कि ट्रैक्टर के जो दोनों फोर व्हील ड्राइव के फ्रंट टायर है उनके बीच में काफ़ी मजबूत फ्रंट एक्सल लगाया गया है और ये काफ़ी सील्ड है, इस वजह से इसमें आपको ज़्यादा मेंटेनेंस का खर्चा नहीं आएगा। इसके अलावा साइड में यहाँ पर Kubota A two one one N की ब्रांडिंग की गई है और यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है कि इसमें पाँच साल की वारंटी मिल जाएगी। इसके अलावा ट्रैक्टर नियो स्टार सीरीज़ में आता है और साइड में आपको इंडिकेटर और रिवर्स गियर की लाइट देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा ट्रैक्टर का जो ओवरऑल लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव बनाया गया है और इसमें आपको सिंगल पीस बोनट मिल जाता है। बात करें ट्रैक्टर के कलर कोड की, तो ट्रैक्टर अपने यूनिक कलर कॉम्बिनेशन में आता है जो कि आपको ब्लैक कलर और ऑरेंज कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। और फ्रंट में आपको ट्रैक्टर की बैटरी मिल जाएगी और फ्यूल रिजर्वायर का भी आपको यहीं स्लॉट देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा ट्रैक्टर फोर व्हील ड्राइव में आता है और आप फ्रंट एक्सल देख सकते हैं जो कि काफ़ी हेवी ड्यूटी दिया गया है, इसलिए ट्रैक्टर के एक्सल का मेंटेनेंस भी आपको ज़्यादा नहीं आएगा। और बात करें ट्रैक्टर के ओवरऑल लुक की, तो काफ़ी अट्रैक्टिव डिज़ाइन है और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाएंगे। इस वजह से ट्रैक्टर का जो लुक है वो काफ़ी इन्हेंस होता है और यह ट्रैक्टर गन्ना बोने वाले किसानों के लिए स्पेशल तौर से डिज़ाइन किया गया है। सबसे पहले बात करते हैं ट्रैक्टर के इंजन के बारे में। तो इस ट्रैक्टर में आपको 21 हॉर्स पावर का थ्री सिलेंडर वाला इंजन देखने को मिल जाएगा जो कि Kubota D one one zero five E four नाम से आता है और इस इंजन में आपको E T C S liquid cooled technology देखने को मिल जाएगी और यह ट्रैक्टर डीजल इंजन के साथ आता है। बात करें ट्रैक्टर के क्यूबिक कैपेसिटी की, तो इसमें आपको एक हज़ार एक सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा जो कि लगभग 21 हॉर्स पावर की पावर जनरेट करता है। बात करें ट्रैक्टर के आरपीएम की, तो इसमें आपको 2600 इंजन रेटेड आरपीएम देखने को मिल जाएंगे और पीटीओ पावर इसमें आपको 15.4 हॉर्स पावर की देखने को मिल जाएगी जो कि लगभग 11.5 किलोवाट की पावर रिड्यूस करती है।
बात करें ट्रैक्टर के मैक्सिमम टॉर्क की, तो यह ट्रैक्टर आपको लगभग अट्ठावन पॉइंट तीन न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क प्रोवाइड करवाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और प्लेटफॉर्म की। तो आप देख सकते हैं कि अपनी श्रेणी के हिसाब से इसमें सबसे चौड़ा और काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म दिया गया है, इसलिए आपकी जो भी राइड है इस पर वो काफ़ी कंफर्टेबल रहने वाली है और थकान बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी। इसके अलावा ट्रैक्टर का जो क्लच है वो आपको सिंगल ड्राई टाइप का क्लच मिल जाएगा, जो कि मेंटेनेंस फ्री होता है, इसलिए काफ़ी लंबी सर्विस आपको प्रोवाइड करवाता है। बात करें ट्रैक्टर के स्टीयरिंग व्हील की, तो ये काफ़ी यूनिक डिज़ाइन में दिया गया है। ट्रैक्टर का जो मीटर है वो काफ़ी यूनिक डिज़ाइन में दिया गया है, जैसा कि कार में आपको अमूमन देखने को मिलता है। इसमें आपको ट्रैक्टर का टेम्परेचर मीटर, ट्रैक्टर के आरपीएम, कितने घंटे चला है और ट्रैक्टर का डीजल कितना है वो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहीं पास में आपको स्पीड थ्रोटल मिल जाएगा। और बात करें ट्रैक्टर के ब्रेकिंग सिस्टम की, तो इसमें आपको ऑयल इमर्स्ड ब्रेक्स देखने को मिल जाएंगे, जिन जिनके लीवर साइड में दिए गए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि की होल है। इसके अलावा नीचे आपको ट्रैक्टर का इंजन स्टॉप लीवर भी यहीं आपको देखने को मिल जाएगा। इसको पुल करने से इंजन ऑफ हो जाएगा। इसके अलावा ट्रैक्टर के पेडल यहाँ पर मिल जाएंगे ब्रेक के, और ट्रैक्टर की फुट रेस यहाँ पर मिल जाएगी। आप देख सकते हैं कि इस ट्रैक्टर में वो सभी फीचर दिए गए हैं जो लगभग एक बड़े ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा इसमें आपको काफ़ी कंफर्टेबल सीट दी गई है, जिस वजह से थकान कम आएगी और ट्रैक्टर की सीट को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और यहीं पास में आपको काफ़ी सारे लीवर देखने को मिल जाएंगे। बात करें ट्रैक्टर के मेन गियर लीवर की, तो इसमें आपको न्यूट्रल, रिवर्स और फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीन ऑप्शन आपको गियर के यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहीं पर पास में आपको ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक मिल जाएगी, जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट करके यूज़ कर सकते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा सेटिंग्स दी गई है, इस वजह से ट्रैक्टर की जो हाइड्रोलिक है वो भी काफ़ी अच्छे से काम करती है। इसके अलावा बात करें ट्रैक्टर के four wheel drive engage gear की, तो ये यहाँ पर दिया गया है, जिससे आप ट्रैक्टर को टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव दोनों ही में ही आप आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। इस साइड देखें तो आपको हाई लो मीडियम का लीवर मिल जाएगा और इधर आपको पीटीओ लीवर मिल जाएगा, जिसमें आपको 540 और 980 दो पीटीओ ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक होल्डर मिल जाएगा, जिसमें आप अपने हिसाब से किसी भी चीज़ को रख सकते हैं और इधर आपको फोर व्हील ड्राइव की बेजिंग मिल जाएगी। और यहाँ पर स्टैंड दिया गया है, जिसमें आप ट्रैक्टर की कैनोपी लगा सकते हैं। इसके अलावा बैक साइड में आपको यहाँ पर टर्न इंडिकेटर और ब्रेक लाइट देखने को मिल जाएंगे और ट्रैक्टर की जो सीट है उसके पीछे आपको एक रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं ट्रैक्टर के बैक साइड की। तो यहाँ पर आपको ट्रैक्टर की काफ़ी अच्छी हाइड्रोलिक, जो कि अच्छी लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ आती है, और ट्रैक्टर की पीटीओ दी गई है। चलिए अब बात करते हैं ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक यूनिट के बारे में। तो इस ट्रैक्टर में आपको जो हाइड्रोलिक कंट्रोल सिस्टम दिया गया है वो पोजीशन कंट्रोल दिया गया है। और थ्री पॉइंट हिच की बात करें तो इसमें कैटेगरी वन एन टाइप की थ्री पॉइंट हिच दी गई है।
बात करें ट्रैक्टर के लिफ्टिंग कैपेसिटी की, तो इसमें आपको 750 किलो की काफ़ी अच्छी लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। इसके अलावा ट्रैक्टर का फ्यूल टैंक तेईस लीटर का आता है। अब बात करते हैं ट्रैक्टर के डायमेंशन की, तो इस ट्रैक्टर की कुल लंबाई 2390 mm दी गई है और वहीं चौड़ाई 910 और 1000 दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा ओवरऑल हाइट की बात करें तो 1260 mm की कुल ऊंचाई दी गई है इस ट्रैक्टर की। और बात करें ट्रैक्टर के व्हील बेस की, यानी कि दोनों पहियों के बीच की दूरी लगभग आपको 1560 mm दी गई है और इस ट्रैक्टर में दो सौ पिचासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। अब बात करें ट्रैक्टर के वेट की, तो इसमें आपको 600 किलोग्राम का वेट दिया गया है। चलिए अब बात करते हैं ट्रैक्टर के टायर साइज़ की, तो इस ट्रैक्टर के फ्रंट टायर पाँच बारह की साइज़ में मिल जाएंगे, पिछले टायर आठ अठारह की साइज़ में आपको देखने को मिल जाएंगे। अब आखिर में बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर की कीमत की, तो यह ट्रैक्टर लगभग आपको पाँच लाख रुपए में मिल सकता है और इसकी एग्जैक्ट कीमत जानना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी कुबोटा डीलरशिप पर जाकर पता कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह ट्रैक्टर आपको कैसा लगा comment सेक्शन में ज़रूर लिखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और किसान भाइयों के साथ शेयर करें और कृषि से जुड़े videos देखने के लिए चैनल को Subscribe जरूर करें।